जय मां मातंगी, जय मां छिन्नमस्ता, जय मां बगलामुखी। मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज का ये वीडियो उन सभी साधक तथा दर्शकों के लिए है जो लोग मां मातंगी दरबार में सेवा देने के लिए आना चाहते हैं, मतलब सेवादारों के लिए आज का ये वीडियो है। और इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने एक व्हाट्सअप नंबर दिया था, लेकिन उस व्हाट्सअप नंबर पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, जिस वजह से सेवादारों की जो रिक्वेस्ट आई है उस उनका हम जवाब नहीं दे पा रहे या उनकी हम लिस्ट नहीं बना पा रहे हैं। इसलिए आज ये जो दूसरा नंबर है हम आपको दे रहे हैं। इस पे आपको क्या करना है, जो लोग सेवा देने के लिए आना चाहते हैं वे लोग अपना फ़ोटो भेजेंगे, क्लियर फ़ोटो होना चाहिए और आधार कार्ड का आगे और पीछे का अच्छा क्लियर फ़ोटो खींच के आपको व्हाट्सअप करना है। याद रखें, जो लोग अपनी फ़ोटो और अपना आधार कार्ड का फ़ोटो नहीं भेजेंगे उन लोगों के मैसेज का ना तो रिप्लाई दिया जाएगा और ना ही उन लोगों का सेवादारों की सूची में नाम शामिल किया जाएगा। याद रखिए, आप सब लोगों के जब हमारे पास मैसेज आएंगे सभी लोगों की लिस्ट बनेगी और वो लिस्ट मेरे पास आएंगी। उसके बाद उनमें से 25 लोगों को जो है सिलेक्ट किया जाएगा सेवा के लिए। तो उन 25 लोगों को कल शाम तक जो है बता दिया जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं। जिनका भी सिलेक्शन हो जाएगा उनको व्हाट्सएप पे मैसेज मिल जाएगा। सीधी सीधी बात, अगर आपको कल शाम तक मैसेज नहीं मिलता है तो आप समझ जाए कि दरबार में सेवा के लिए जो है आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। और जिसका भी सिलेक्शन हो जाएगा तो उनको मैसेज आ जाएगा कि आप पाँच छः तारीख तक पहुंच जाए करके, ठीक है। तो सीधी बात है, क्योंकि फिर बाद में आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे और फ़ोन कर करके पूछेंगे, इसलिए अभी से बता रहा हूँ। अगर आपको हमारे तरफ से मैसेज आ गया कि आपका नाम सिलेक्ट हो गया है सेवा के लिए, आप फलाने तारीख तक दरबार में आए, वही लोग आएंगे जिनको हमारे तरफ से मैसेज आएगा। उल्टा हम उनको फ़ोन करके भी बता देंगे जो लोग सिलेक्ट हुए, और जिनको मैसेज या कॉल नहीं आया है हमारी तरफ से वे लोग सेवा के लिए नहीं आ सकते। तो 25 लोगों को जो है सेवा के लिए सिलेक्ट किया जाएगा, इसलिए कल शाम के पहले मतलब लगभग दोपहर के तीन बजे तक जो है आपका हमारे पास रिक्वेस्ट आ जाना चाहिए। जितने भी लोगों का रिक्वेस्ट आ जाएगा तीन बजे तक, उस हिसाब से हम लिस्ट फाइनल करेंगे और शाम छः बजे तक आपको अपडेट मिल जाएगा कि आपका नाम सिलेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप जो स्क्रीन पे नंबर देख रहे हैं इसी नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है और यही नंबर मैंने वीडियो के हेडलाइन में भी लिख दिया है। आशा करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होंगी। फिर मिलूँगा किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय मां मातंगी।